Pithampur औद्योगिक क्षेत्र के सेक्टर एक थाना क्षेत्र के अंतर्गत छत्रछाया कॉलोनी में घरेलू गैस सिलेंडर में विस्फोट के साथ आग लग गई। एक गैस सिलेंडर में धमाका होने के बाद एक के बाद एक विस्फोट होते रहे। बताया जा रहा है कि ऐसे छोटे बड़े करीब छह गैस सिलेंडर ब्लास्ट हुए हैं। गनीमत यह रही कि इस घटना में कोई जनहानि नहीं हुई है। Pithampur की छत्रछाया कॉलोनी एक के बाद एक सिलेंडर के धमाकों से दहल उठी। गैस सिलेंडर में ब्लास्ट के बाद आसपास के क्षेत्र में अफरा तफरी का माहौल हो गया। सूचना मिलते ही पुलिस बल और नगर पालिका की टीम टैंकर लेकर आग बुझाने के लिए मौके पर पहुंची। उद्योगों की करीब चार दमकल की गाड़ियों और नगर पालिका के पानी के टैंकरों की सहायता से किसी तरह आग पर काबू पाया गया। वहीं मौके पर पहुंचे मुख्य नगर पालिका अधिकारी निशिकांत शुक्ला ने बताया कि छत्रछाया कॉलोनी में खंडेलवाल का मकान है, यहां से गैस रिफिलिंग का कार्य होता था। रिफिलिंग के दौरान यह हादसा हुआ है। एक के बाद एक धमाके होते रहे। करीब छह सिलेंडर ब्लास्ट हुए हैं। हालांकि किसी के जन हानि होने की सूचना नहीं मिली है। वहीं ऐसे रहवासी क्षेत्र में रिफिलिंग करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की बात भी उन्होंने कही है।
देखिए, छत्रछाया कॉलोनी में कोई खंडेलवाल का मकान है और इसमें गैस की टंकी के विस्फोट होने से आग लग गई थी, जिसे नगर पालिका ने और फायर फाइटर ने आ, मौके पर पहुंचकर तत्काल उस पर काबू पाया। और ये भी ज्ञात हुआ है कि ये अवैध रूप से जो है वो टंकियां भरने का काम करते थे, जिसके कारण ये दुर्घटना कारित हुई है।
सर क्या कार्रवाई होगी सर इन पे?
देखिए, इसमें जो भी नियम संगत कार्रवाई होगी वो बिल्कुल होगी और भविष्य में इस प्रकार की पुनरावृत्ति न हो इसका हम विशेष रूप से ध्यान रखेंगे।
बता दें कि Pithampur में सौ से ज्यादा दुकान है जहां अवैध रिफिलिंग का कार्य हो रहा है। पहले भी इस पर कार्रवाई हो चुकी है, लेकिन किसी तरह अपने रसूख के दम पर यह बच जाता था। लगभग चार मकान इस आरोपी के पास है जिसमें वह यह कार्य करता है। वहीं मौके पर पहुंचे थाना प्रभारी संतोष दुधी ने जानकारी देते हुए बताया कि सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंच गई। करीब चार दमकल की गाड़ी और पानी के टैंकरों की मदद से नगरपालिका प्रशासन और पुलिस प्रशासन और उद्योगों की मदद से किसी तरह आग पर काबू पाया गया। जांच कर आरोपियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की बात भी थाना प्रभारी ने कही है। Pithampur से राजीव टाइम्स की रिपोर्ट।
आ, कोई गैस का सिलेंडर फटने से पास में कोई टायर की दुकान थी, उसमें आग लगी है, आ, जिसको पूरी तरह से भी कंट्रोल कर लिया गया है। कोई जनहानि नहीं हुई है इसमें।
सर कितनी गाड़ियां लगी थी आग बुझाने में?
आ, करीब छः फायर ब्रिगेड हमने तत्काल लगा दी थी। आसपास की company Force Motor, Eicher Motors और महिंद्रा से तत्काल बुला ली गई थी और फायर की टीम भी आ गई थी।
सर प्राथमिक जानकारी आ रही है रि, रि, गैस रिफिलिंग वगैरह कुछ काम कर रहे हैं
अभी तो आग बुझाने में लगे हैं, इसकी जांच करते हैं किसकी गलती है।
सर?
अभी मेरे को जैसे ही मालूम पड़ा, मैंने तुरंत फायर ब्रिगेड और नगर पालिका, एस डी एम, टी आई साहब को सबको खबर करके और तुरंत गाड़ियाँ बुलवाई और उस पर कंट्रोल करवाया है।
आने वाला जो समय है, ये जो गैस रिफिलिंग करने वाले हैं, इन लोगों पे अधिकारियों से बोल करके और इनको कहीं एक साइड दी जाए, क्योंकि गरीब जनता है, उनको कहीं ना कहीं तो राहत मिलना चाहिए। तो इन लोगों को जो भी दुकानें हैं, इन लोगों को कहीं आउटसाइड में शिफ्ट करवा के और वहाँ इनका काम करें। ये आम बाज़ार में या पब्लिक पैलेस पे ये काम नहीं होना चाहिए, इस पर रोक लगाई जाएगी।